अच देश के कोटी कोटी नागरितों का आभार व्यक्त तकरने के उपस्ते स्वाव विपस्ट को सुझाया और वो प्रस्थाव लेकर आए कि अब इस्वास प्रस्थाव हमारी सरकार का फ्रोर्टिश्ट नहीं है मैंने उस दिन कहा था बल्कि यह उनीका फ्रोर्टिश्ट है आदर ने अधिक जी पिछले तीन दिवस से अनेक वरीष्ट महानुभाव आदर्णिय सदस्यों ने अपने विचार व्यक्त किये हैं करीब सभी के विचार मुत्तक विस्तार से पहुँचे भी है आदर्णिय अधिक जी देश की जनता ने हमारी सरकार के प्रति बार बार जो विश्वास जताया है मैं आज देश के कोटी कोटी नागरिकों का आभार व्यक्त करने के लिए उपक्ति जवाव हैं और अधिक जी कहते हैं भगवान बहुत दयालू है और भगवान की मर्जी होती है कि वो किसी ने किसी के माध्यम से अपनी इच्छा की पूर्ति करता है किसी ने किसी वो माध्यम बढाता है मैं इसे भगवान का आशिरवार मानता हूँ कि इस्वर ने विपश को सुझाया और वो प्रस्थाव लेकर आए 2018 में भी ये इस्वर का ही आदेश था जब विपश के मेरे साथी अब इस्वास प्रस्थाव लेकर के आए थे उस समय भी मैंने कहा था कि अब इस्वास प्रस्थाव हमारी सरकार का फ्लोर टेश्ट नहीं है मैंने उस दिन कहा था बलकि ये उनीका फ्लोर टेश्ट है ये मैंने उस दिन भी कहा था और हुआ भी वही जब मतदान हुआ तो विकपक्ष के पाथ जितने वोड थे उतने वोड भी वो जमान नहीं कर पाहे थे और इतना ही नहीं जब हम सब जनता के पास गए तो जनता ने भी पूरी ताकत के साथ इनके लिए नो कांफिडन्स गोशित कर दिया और चुनाओं में एंडिय को भी ज्यादा सिटे मिली और भाजपा को भी ज्यादा सिटे मिली यानि एक तरह से विपक्ष का अविश्वास प्रस्ताव हमारे लिए शूब होता है और मैं आज देख रहा हूँ कि आपने तै कर लिया है कि एंडिये और बीजेपी दोहजार चोबिस के चुनाओं में पूराने सारे रेकॉर्ड तोड़ करके भव्य विजय के साथ जनता के आशिरवाद से वापिस आएंगे आदनी अद्धक जी विपक्ष के प्रस्ताव पर यहां तीन दिनों से अलग लग विश्यों पर काफी चर्चा हुई है अच्छा होता कि सत्र की सुरुवात के बाद से ही विपक्ष ने गंबीरता के साथ सदन की कारवाई में हिस्सा लिया होता बीते दिनों इसी सदन ने और हमारे दोनों सदन ने जनविश्वास बील मेडियेशन बील, डेंटल कमिशन बील, आदिवासियों के लिए जुड़े हुए बील, डिजिटल डाटा प्रोटेक्शन बील, नेशनल डिसर्क फाव्डिशन बील, कोस्टनल एक्वा कल्चर से जुड़ा बील, ऐसे कई महत्वपूर्ण बील यहां पारित थी है और यह ऐसे बील थे, जो हमारे फिशर्माइन के हक के लिए थे, और उसका सबसे ज़्यादा लाप केरल को होना था, और केरित के सांसर्दों से ज़्यादा प्यक्षा थी, क्यों ऐसे बील पर तो अच्छे रंग से हिस्सा लेते हैं, लेकिन राजनीती उन पर हावी हो चुकी है, को को फिशर्मेन की जित्ता नहीं है, यहां नेशनल डिसर्ट फाउंडेशन के बिल था, देश की युवाश शक्ति के आशा अकांशाओं के लिए एक नई दिशा देने वाला भी था, हिंदुस्तान को एक साइंस पावर के रुप में भारत कैसे उभरे, बैसे एक दिर्ग दर्ष्टी के साथ सोचा गया था, उ से भी आपका इतराज, डिटीजन डाटा प्रोटेक्शन बिल, यह बिल अपने आप में, देश के युवाशों के जजबे में जिस बात आज प्रमुख्ता से है, उससे जुड़ा हुआ था, आने वाला समय टेक्नलोलोजी ड्रीवन है, आज डाटा को एक प्रकार से सेकंड ओईल के रुप में, सेकंड गोल्ड के रुप में माना जाता है, उस पर कितरी गंभीर चर्चा की ज़रोत थी, लेकिन राजनीती आपके लिए प्राफिक्ता थी, कई ऐसे भी थे, जो गाउं के लिए, गरीब के लिए, दलीद के लिए, पिछड़ों के लिए, आदिवास्ते के लिए, उनके कल्यान की चर्चा करने के लिए थे, उनके भविश्च को साथ जुड़े हुए थे, लेकिन इसमें, इन्हें कोई रूची नहीं है, देश की जनता ने, जिस काम के लिए उनको यहां भेजा है, उस जनता का भी विश्वास गात किया गया है, विपक्ष के कुछ दलों के लिए, उनके आत्रंप, उनके भावार से, उन्होंने सिद्ध कर दिया है, कि देश से ज़्यादा उनके लिए दल है, देश से बड़ा दल है, देश से पहले प्राथ्विक्ता दल है, मैं समझता हूँ, आपको गरीब के भूख की चिंता नहीं है, सत्ता की भूख, यही आपके दिमाग पे सबार है, आपको देश के युवाओं के भविश की परवा नहीं है, आपको अपने राजनीति भविश की चिंता, लिति Esp segueके भो कि देश सबाते है, संपस्क्षू की चाल आपको अबाद की चिंता है, आपको रहीं है, आपको की चाल मैं सबते हैं, आपको देश सब्सक्ता है, सबास्साफ से पक्रावें ओ Const Rice, Chief Works क to P